देखिए, पानी कितना पीना चाहिए? कुछ रोगों में पानी बहुत कम पीना चाहिए। हमारे पिताजी बता रहे थे कि नीम गांव में पाडल से एक महिला आती है, वो 102 उम्र साल की। तो उन्होंने जब पिताजी ने उनसे पूछा, आदरणीय पिताजी ने, कि भाई आप कैसे इतना लंबा जी बताइए अपना सूत्र। बोले मैं पानी बहुत कम पीऊँ, ज़्यादा ना पीऊँ, बहुत ही कम पानी पीऊँ। बात समझ में आई। उम्र बढ़ते बढ़ते किडनी बिल्कुल छोटी हो जाती है, लोड लेने की कैपेसिटी नहीं है, पानी जाएगा तो वो लंबा चौड़ा अपना खेल खेलता है, तो पानी की, की का प्रमाण वो कम कर देते हैं। पानी का प्रमाण बीमारी और शरीर में कितना पसीना निकल रहा है इस पर निर्भर करता है। क्या कहते हैं आचार्य, सुनिए। किन किन बीमारियों में पानी मंद, पानीयम मंदमाचरेत, पानी का प्रमाण बहुत कम लेना चाहिए। अरोचके प्रतिश्याये प्रसेके क्षयथो क्षये मंदाग्न उदरे कुष्ठे ज्वरे नेत्रामये तथा व्रणे च मधुमेहे च पानीयम मंदमाचरेत। जब भी कभी अरुचि हो जाए, मतलब खाना पच नहीं रहा है, अब पानी और डालोगे तो और अपच हो जाएगी। प्रतिश्याय, जब जुकाम हो रहा हो तो पानी बहुत कम कर दो। प्रसेक, जब मुंह से लार टपक रही हो, छींक बहुत आ रही हो, शरीर में लंग्स में क्षय हो गया हो, मतलब कोई भी तरह की ब्रोंकियल एजमा या ब्रोंकाइटिस को क्षय बोलते हैं, और मंदाग्नि हो, जब भूख न लग रही हो, और उदर रोग जिसमें एसाइटिस को कंपेयर कर सकते हैं, पर उसमें काफी डिटेल में बाद में जाएंगे। कुष्ठ, स्किन बीमारी की डिजीज के मरीज को पानी कम करवाइए, और ज्वर में भी पानी कम दीजिए, आंखों के रोगों में भी पानी कम दीजिए, और यदि शरीर में व्रण हो तो भी पानी कम दीजिए। मधुमेह, डायबिटीज के पेशेंट को पानी कम क्यों देते हैं? क्योंकि डायबिटीज का फेट ही किडनी है। अंततोगत्वा ब्लड शुगर जिसकी ज्यादा बढ़ी हुई है, डायबिटीज मेलिटस है, तो उसका जो फेट है वो किडनी फेलियर में ही होगा। इसलिए उसको शुरू से ही कम पानी का अभ्यास कराना चाहिए।